तो आज की वीडियो हम जानने वाले हैं जो कैलकुलेशन फार्मूला जो हमारा नेक्स्ट आता है वो भी लिपिड प्रोफाइल से रिलेटेड है और वो आता है LDL, यानी कि लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था VLDL कैसे निकालते हैं, उसी तरह इस वीडियो में हम जानेंगे लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन क्या होता है या कैसे इसको कैलकुलेट करते हैं। एक्चुअली कैलकुलेशन फार्मूला का हमारा एक पूरा सीरीज चलने वाला है, तो इसमें हम देखते हैं कैसे कैलकुलेट करेंगे। उसके लिए मैं बता दूं, यह एक गुड कोलेस्ट्रॉल होता है। जो भी लिपिड प्रोफाइल आप करवाते हो, आपके शरीर में जितने कोलेस्ट्रॉल होते हैं ना, उसमें से ये जो कोलेस्ट्रॉल होता है सबसे गुड कोलेस्ट्रॉल होता है। इसका रेंज अगर नॉर्मल है तो आप स्वस्थ हो, आप बेटर हो। यानी कि जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है ट्राइग्लिसराइड, उसका रेंज बढ़ा हुआ है, लेकिन अगर ये नॉर्मल है तो ठीक है, थोड़ा राहत है। लेकिन अगर इसका रेंज अगर कम हो जाता है तो फिर प्रॉब्लम हो जाती है आपके लिए। तो इसको कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, इसका जो इसका जो कैलकुलेशन फार्मूला है उसको हम करते हैं कोलेस्ट्रॉल, जो टोटल कोलेस्ट्रॉल होता है, इसलिए टोटल कोलेस्ट्रॉल के रेंज की जरूरत पड़ेगी हमको, माइनस हम क्या करेंगे HDL प्लस हम क्या करेंगे जो कल के फार्मूले में बताया था VLDL। तो जब हमको लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन निकालना होगा, यानी कि LDL का रेंज निकालना पड़ेगा, उसके लिए हमको जरूरत पड़ेगी टोटल कोलेस्ट्रॉल और HDL की। ये जो वैल्यू होता है टोटल कोलेस्ट्रॉल में से हम HDL को माइनस करेंगे और उसमें हमारा जो भी जो VLDL का जो वैल्यू उसको हम प्लस करेंगे तो हमको हमारा जो रिजल्ट मिलेगा वो हो जाएगा LDL, यानी कि लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। ये जो टेस्ट होता है इसको भी बहुत सारे लैब होते हैं वो प्रोसेस नहीं करते हैं, परफॉर्म नहीं करते हैं, इसको कैलकुलेशन करके ही रिपोर्ट को दे दिया जाता है। लेकिन जो बड़े-बड़े NABL जो लैब होते हैं वो ऐसा नहीं करते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं। जो LDL होता है उस टेस्ट को भी लगाते हैं, लेकिन कौन से कंडीशन में लगाते हैं ये आपको नेक्स्ट टेस्ट की वीडियो में बताऊंगा कि LDL आपको कब लगाना चाहिए, वरना आपके पास अगर कोलेस्ट्रॉल और HDL और TG value है तो आप आसानी से जो LDL होता है इसके वैल्यू को कैलकुलेट करके करेक्ट रिपोर्टिंग आप कर सकते हो।